नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divya astro में। आज के अपने इस वीडियो में मैं आपके लिए एक प्रसंग लेकर आई हूँ, जिसे मैं आज आप सब लोगों के बीच में शेयर करना चाहती हूँ। ना जाने मुझे आज ऐसा क्यों ठीक लगा कि वह प्रसंग मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँ, लेकिन इस प्रसंग को सुनकर शायद आपको भी अच्छा लगेगा। यह प्रसंग आप सभी अवश्य सुने और यदि आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। साथ ही साथ यदि आज आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, क्योंकि आपको मेरे इस चैनल पर इसी तरह से जानकारी से भरे वीडियोस मिलते रहते हैं। ज्योतिष, वास्तु, हस्तरेखा और साथ ही व्रत से जुड़ी व्रत और त्यौहार से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी मैं आपके लिए उपलब्ध करवाती रहती हूँ और डेली पंचांग भी मैं अपने इस चैनल पर अपलोड करती हूँ। तो आइए अब वह प्रसंग सुनते हैं। यह जो प्रसंग है वह Sunderkand का है। मैं न होता तो क्या होता। यह धारणा हर व्यक्ति के मन में होती है कि मैं न होता तो क्या होता। देखिए, अशोक वाटिका में जिस समय रावण क्रोध में भरकर तलवार लेकर सीता माँ को मारने के लिए दौड़ पड़े, तब हनुमान जी को लगा कि इसकी तलवार छीनकर इसका सिर काट लेना चाहिए। किंतु अगले ही क्षण उन्होंने देखा मंदोदरी ने रावण का हाथ पकड़ लिया। यह देखकर वे गदगद हो गए। वे सोचने लगे, यदि मैं आगे बढ़ता तो मुझे भ्रम हो जाता कि यदि मैं न होता तो सीता जी को कौन बचाता। बहुधा हमको ऐसा ही भ्रम हो जाता है कि मैं न होता तो क्या होता, परंतु ये क्या हुआ, सीता जी को बचाने का कार्य प्रभु ने रावण की पत्नी को ही सौंप दिया। तब हनुमान जी समझ गए कि प्रभु जिससे जो कार्य लेना चाहते हैं, करवाना चाहते हैं, वह उसी से वह कार्य लेते हैं। आगे चलकर जब त्रिजटा ने कहा कि लंका में बंदर आया हुआ है और वह लंका जलाएगा, तो हनुमान जी बड़ी चिंता में पड़ गए कि प्रभु ने तो मुझे लंका जलाने के लिए कहा ही नहीं है और त्रिजटा कह रही है कि उन्होंने स्वप्न में देखा है एक वानर ने लंका जलाई है, अब उन्हें क्या करना चाहिए, जो प्रभु इच्छा। जब रावण के सैनिक तलवार लेकर हनुमान जी को मारने के लिए दौड़े तो हनुमान जी ने अपने आप को बचाने के लिए तनिक भी चेष्टा नहीं की। और जब विभीषण ने आकर कहा कि दूत को मारना अनीति है, तो हनुमान जी समझ गए कि मुझे बचाने के लिए प्रभु ने यह उपाय कर दिया है। आश्चर्य की परिकाष्ठा तो तब हुई जब रावण ने कहा कि बंदर को मारा नहीं जाएगा, पर पूंछ में कपड़ा लपेटकर घी डालकर आग लगाई जाए। तो हनुमान जी सोचने लगे कि लंका वाली त्रिजटा की बात तो सच थी, वरना लंका को जलाने के लिए मैं कहाँ से घी, तेल, कपड़ा लाता और कहाँ आग ढूंढता, पर वह प्रबंध भी आपने रावण से करा दिया।
जब आप रावण से भी अपना काम करा लेते हैं तो मुझसे करा लेने में आश्चर्य की क्या बात है। इसलिए हमेशा यह याद रखें कि संसार में जो कुछ भी हो रहा है वह सब ईश्वरीय विधान है। हम और आप तो केवल निमित्त मात्र हैं। इसलिए यह भ्रम कभी भी ना पाले कि मैं न होता तो क्या होता, मैं ना होता तो क्या होता। जय श्री राम।